Hello students, all of you are welcome here math 24 into seven channel. तो स्टूडेंट्स, इससे पहले वाली वीडियोस में आपने देखा how to find the centroid of a triangle, then incentre, then circumcentre. और आज हम सीखेंगे किसी भी Triangle का orthocenter कैसे निकालते हैं। Orthocenter क्या है कि अगर हम इस vertex ए से इस बी सी line segment के ऊपर एक perpendicular ड्रॉ करेंगे और फिर बी से इस ए सी line segment के ऊपर एक perpendicular ड्रॉ करेंगे, फिर सी से इस ए बी line segment के ऊपर अगर हम perpendicular ड्रॉ करें, जहाँ पर ये तीनों perpendicular एक दूसरे को मीट करते हैं, उस पॉइंट को हम orthocenter कहते हैं। ओके, तो ऑर्थो perpendicular कैसे ड्रॉ करते हैं किसी भी पॉइंट से, एक्सटर्नल पॉइंट से, ये एक वीडियो मैंने बना रखी है, आप इस वीडियो को देखें। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप इसको क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमने vertex ए से बी सी लाइन पर एक perpendicular ड्रॉ करना है। ए को सेंटर मानेंगे और ए से एक रेडियस लेंगे इस तरह से कि वो बी सी line segment को दो पॉइंट पर intersect करे। ये एक आर्क मैं यहाँ से लगाऊंगा, ये देखो ये दो पॉइंट आ गए। अब इन दोनों पॉइंट से एक पॉइंट ये होगा और एक पॉइंट ये होगा, इन दोनों पॉइंट से हमने इधर नीचे की तरफ एक आर्क लगाएंगे। आप रेडियस को कम कर सकते हैं, ये मैंने एक आर्क लगाई। सेम रेडियस से आपने भी इस पॉइंट से आर्क लगानी है, ये, और दोनों आर्क एक दूसरे को intersect करेंगी और इसको आपने ज्वाइन कर देना है। ये मैंने यहाँ vertex ए से इसको ज्वाइन कर देंगे। यहाँ तक इसको मैं डार्क कर लेता हूँ और आगे मैंने इसको डॉटेड कर लिया। This is the perpendicular from the vertex A to the line segment B, BC. अब इसी तरह से हमने vertex C से ए बी के ऊपर एक perpendicular ड्रॉ करना है। तो vertex C से सी पर सेंटर मान करके, सी को सेंटर मानकर और एक रेडियस लेंगे हम, जो इस तरह से जो ए बी line segment को दो पार्ट पर intersect करेगी, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर। ओह, ये तो काफ़ी छोटी हो गई है, आप थोड़ी बड़ी ले सकते थे यार, एक्सटेंड करना पड़ेगा। चलो ठीक है। तो ये जो दो पॉइंट आ गए हैं, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है, इन दोनों पॉइंट को हमने सेंटर मान करके और कोई भी रेडियस ले करके एक आर्क लगाएंगे, पहले फर्स्ट पॉइंट से और उसके बाद सेकंड पॉइंट से। तो दोनों आर्क का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को vertex सी से ज्वाइन करना है।
यहाँ से आके इसको डार्क कर देंगे। अब vertex बी से हमने line segment A B A C पर perpendicular ड्रॉ करना है, वही रेडियस लेंगे और इस तरह से लें कि इसको दो पॉइंट पर intersect करें। बाई चांस अगर आपकी ये नहीं आ रहा है तो इस लाइन को हम आगे एक्सटेंड कर सकते हैं। जैसे इसमें नहीं आ रहा है तो हमारे को ये लाइन जो है एक्सटेंड कर लेनी चाहिए आगे। ये मैंने लाइन को एक्सटेंड कर दिया। तो अब मैं बी से आर्क लगाऊंगा, दो पॉइंट पर intersect करें इसको, एक यहाँ से और एक यहाँ से। ये दो पॉइंट आगे हैं, एक ये है और एक पॉइंट ये है। पहले फर्स्ट पॉइंट से आर्क लगाएंगे, कोई भी रेडियस लेकर के, ये मैंने आर्क लगा दी। फिर सेम रेडियस से आपने दूसरे पॉइंट से आर्क लगाएंगे और अब इसको ज्वाइन कर देंगे vertex बी के साथ। देखिए यहाँ तक क्लियर। और जो ये पॉइंट आया है तीनों perpendicular का जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट आया है, इस पॉइंट को ही हम orthocenter कहते हैं और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है एच से, कैपिटल एच से। ये acute angle triangle है और acute angle triangle में जो orthocenter है वो हमेशा triangle के अंदर बनेगा, ये triangle के बाहर नहीं बनेगा, न triangle की किसी साइड पर बनेगा। अब देखते हैं राइट एंगल triangle में कहाँ पर orthocenter बनता है। तो स्टूडेंट्स ध्यान करें, जब triangle acute angle triangle है तो orthocenter triangle के अंदर बनेगा, और जब triangle right angle है तो जो पॉइंट 90 डिग्री vertex है उस पॉइंट पर ही orthocenter बनेगा, और जब triangle जो है obtuse एंगल है तो orthocenter जो हमारे पास triangle से बाहर बनेगा। तो स्टूडेंट्स मैं उम्मीद करता हूँ कि orthocenter के सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। आने वाली जो वीडियो होगी उस वीडियो के अंदर हम जो हैं सेंट्रॉइड, Incentre, circumcenter और orthocenter में क्या डिफरेंस है वो सारी बातें हम आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you, thank you students.